सर नमस्कार नमस्कार जी सर क्या नाम आप बलवान सर्मा बलवान जी कहां से आए आप बठिंडा से बठिंडा पंजाब से संत्रामपाल जी माराजी से नाम दिख्षा कब लिया आपने 2009 में जी सर संत्रामपाल जी माराच जी से नामदिक सालेने से पहले आप क्या भक्ति साधना ही करते थे सर किस तरह से आपने किस प्रकार से पुजाएगी है आप हमें बताना चाहेंगे तो हम्ने जी जी मंदर में रहेकर के जैसे बढ़ी-बढ़ी दिनों के बर्त किये, हवन यग किये, मतलल समय ग्रैन कोई जाता है, तो इसमें यह हुड्अ किया, मतलल कोई भी ऐसा तिहवार नहीं था जो खाली चलिया जाऊए और उसमें हम पैसा कमाने के इंचुक नहीं थे, सब हम इस चुक इस बात के थे भी ये विशय क्या है हमने किस धारा में जाना है हमारा मोक्स कैसे होगा जन्मरन से कैसे छूटेंगे हमारा जो पुन्य है कहां लग बढ़ता जाएगा और उस पुन्य से हमारा आगे जाकर के भगवान के खाते में जाएगा या नहीं जाएगा ये तो हमारे को नहीं पता था कहा जाएगा पर इतना जरूर था कभी हनुमान जी हमारा खाता आगे जा करके देंगे और फिर हमारा कल्यान हो जाएगा इस धारा से हम बैते गए और चलते गए और हमने खूब मतलब मंदर में अपने श्रीर को इतना सुखा दिया इतना सुखा दिया कि अगर इसके अंदर दोगलास भी जल डाले तो वह भी वापिस आ जाता था और वह अंदर नहीं जाता था अंदर की जो फैक्टरियां थी हार करना छोड़ दिया था हां जी और बहुत ही कम मतलब जैसे एक आदसी आगी उसका बर्त कर लो मतलब बर्त हमने इतने किये कि मिन्नामेना बीस दिन या पंदरा निन तो हमारे बर्त में चले जाते थे तो सर आप एक तरह से निर अहार रहते थे आपने इतनी सारी पूज जञार हम जी उसकतेश जखा देंट जीसे किसे जुड़ गई संतरामपाल जी उसमें महारा जीण हमारे पास एक एक आप सिणीग्त नाम का जो ई। आपकर जोग अनिवाई था उन्हें trabalhar गान्यों से कम द्वाब जी पहले उन्हंने पुछ अनुमान जी हमारह इस्ट है उन कि पोंच वहां लग है, हम नहीं एमान रख्या था, और अपना काम हो जाएगा, वो कहने लगे नहीं कर सकते हैं, मैंने क्यों नहीं कर सकते हैं, तो कहने लगे आप पड़ लो, उन्हानने मेरे को दो बुक देई, गहरी नजर गीता थी उनके पास, और एक थी अध्यात्मिक अध्यान गंगा, और एक मोटी पुस्तक थी बगति के सोधागर का संदेश, उस पुस्तक से, मैंने दो दिन में सारा स्ट्रेचर उनका पढ़ दिया, दो ही दिन में, तो दो दिन में पढ़ने के बाद मैंने उनको कया भी, आप अपनी बुक लिल मैंने पढ़ दी, मैंने जो ये ग्यान है, मैंने गया ये तो किसी ऐसे संत का है, जो ततव दर्शी संत है, मैंने गया अगर वो संत होया फिर तो ठीक है, अगर वो संत नहीं होया उसको ये ग्यान कहीं से मिल गया, तो वो तो दुनिया को लूट करके खा जाएगा, मैंने जोड़ेगा निकिसी किमत पर इस ग्यान में हम उड़जे होई हैं सर एक बात बताइए आप एक मंदिर में पुजारी रहे हैं आपने एकदम से कैसे निर्ने कर लिया कि संत्रामपाल जी माना जी के जो पुस्तके हैं उनमें जो ग्यान है वो बिलकुल सही है और आप जो पहले कथाई करते थे वो सही नहीं है ये निर्ने कैसे किया आपने ये निर्ने इसलिए किया हम हम जब कथा करते थे उसमें जैसे देवी पुरान में आता है आविर भाव और तिरो भाव तो उसमें हम क्या करते थे एक अठकल लगाते थे अठकल लगाने से स्यामने कथा वाच जो सुनते थे उनको किसी को पता ने लगता था भी पंड़जी क्या कह रहे हैं, क्या नहीं कह रहे हैं और किस प्रकार से आगे जा रहे हैं, ट्रेक्शन को ले करके, तो उसमें एक हेरा फेरी होती थी, अगर हम वहाँ सच बोलें, तो मं का राथ होती थी वहां, तो अगर हम कए, बर्मा विश्नुमेश का वहां जनम और मिर्टु है, तो उसमें एक प्रैसर बनता है, खिए बर्मा विश्नु का आगर जनम और हो तो आप पूझा किस की कररे हो? तो आप किसके उपर ठहरे हो और क्या कर रहे हो यह तो उसमें तो उसी टाइम फैंसल हो जाता है गट आउट फ्रम हेर तो कहने का मतलब यह था कि आप चाहते हुए भी लोगों को यह नहीं बताते थे कथा के दोरान कि प्रमविष्णु महेज की मर्त्यू यह जनम होता है यदि आप ऐसा बताएंगे तो लोग आपके उपर सवाल उठाएंगे कि भगवान कौन है तो हमने भगवान के बारे में ग्यान नहीं था बिल्कुल हमने तो देवी देवतियों के सतर तकर ग्यान था और जो दूसरें को अलिख्या हुया था वो भी और जो पुरानों के इनुसार हम कथा करते थे जहां भी यह तत्व ग्यान की बात आती थी वहां से अटकर लगा करके हम आगे चले जाते थे और माई यह कथा सुनने वाला खुश हो जाता था हमारी तो इतनी ही पूँच थी सर एक बात बताईए जैसे कि आप पुजारी थे सर सरदालों के मन में यह रहता था कि ब्रमा विश्नु महिस भगवान है लेकिन आपको पता था कि देवी पुरान में लिखा हुआ है कि इनका जनम और मर्ति होता है तो आपके मन में यह सवाल तो जरू था कि ब्रमा विश्नु महिस से भी उपर कोई भगती है तो क्या संत्रामपाल जी महाना जी के किताबे जो आपने पड़ी उनका लेटरेचर जो आपने पढ़ा तो आपको क्या उन सवालों का जवाब मिला जिनको जानने के लिए आप भी उत्सुक थे उनके जवाब हमारे को मिले जो हम संत्रामपाल जी से ने हमारी जो ग्यान की भूख थी वो बिल्कुल बिल्कुल ऐसे बिठा दी कि आपको होर ग्यान की जुरूरत नहीं है और ये ग्यान फाइनल है अगर होर कुछी के पास कोई ग्यान हो ऐसा तो गुरु जी के हमारे कह रहे हैं कि मैं भी वहाँ चल पड़ूँगा उस ग्यान के पास और हम सारे चल पड़ेंगे लेकिन मेरे को पता था भी जो अभी ये ग्यान है ये इलिट अड कलीन है और फाइनल है क्योंकि मैं जो जहां-जहां जिस तथ्या को लेकर के मैं अठकिया था इस पे तो हमारे को हनुमान जी में मेरे को बताया था भी आप पिछले जनम पे जो रिषी मुनी तपस्वी थे, बड़े जबरदस्त थे लेकिन मैंने उनको नोंना कया भी आप गिर गे वहाँ मैंने कया भी चलो सुन्दरा सुूरा सुन्दरी में कहीं फंस गे होंकर रिषी मुनी यों यह गिरे यहां आकर के हैं पर उन्हें नगा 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 दोग। अँछन कि इसे इसे कृआप आप गुरूआ शातुर से गुरूए सतर से गुर्य हो। क्योंकि मेश फ्रूआ लगा। जब लिग हम गुरू को पुरण प्रमादमा नहीं समझेंहे.. तब लग हम पार नहीं होंगे, यह हमारा फाल्ट था उसमें, पिछली जनम की भग्ति का फाल्ट तब समझ में आया, भी यह फाल्ट लेकर के हम यहीं के यहीं धक्के खा रहे हैं, तो जब हम गुरुजियों के पास इसी साब से रहें, और उसके बाद मैं, मैंने तो यह इच सर, अमुमन हम देखते हैं कि संत्रामपाल जी महाराजी से वही लोग नाम दिखसा लेते हैं, जो किसन किसी बीमारी से पेडित है, क्या आपने भी कोई बीमारी का निदान पाने के लिए संत्रामपाल जी महाराजी से नाम दिखसा ले थी, या फिर ज्यान आधार बना करी स सब्सक्राइब करते हैं तो उन से रिदी सिध्यां भी आजाती है जैसा कि हमने सुना है आपको इसके बारे में अच्छे से पता होगा क्योंकि आप तो मंदिर में पुजारी भी रही है आपका क्या अनुभव रहा है आपकी पुरानी भक्ति को लेकर हमारा एक बहुत जबरदस्त हनुभव रहा है और उस अनुभव को लेकर के आप हमारे पास एक वामने हो जाए और में बुखा मर जाओंगा, जिसको अडियल साधना कहते हैं, तो उस अडियल साधना को ले खरके उन्होंने किया है, उनका एक जब बैठ जाते थे तो एक सेकंड में जो फेष था, हनुमान जी का बन जाता था, जैसे हनुमान जी का मतलल ऐसे फुलिया या मतलब चतल बदलते जाते थे जैसे जो हम फिर गुर्जी और को यह संजाया वह बुरा सच है बीजैसे हम रिमोट से टी विको चलाते हैं और चैनल बदल जाते हैं वहां चैनल दाल की पहनला नीप जब दुख फेर भी कही ना कही जीव का वही खड़ा उससे पता लगता था, भी चैनल तो खुल गए, देवी देवत्यों के, याई कि फेस सिद्धी आपको मिलगी, लेकिन दुखों की धारा में कोई परिवर्तन नहीं है वहाँ, चाहे आपका सिरीर गड़या है, चाहे नही कर रहा है, भूख लग रही है या नहीं लग रही है, वहाँ कोई परिवर्तन नहीं होता था उस साइड में, इस साइड में परिवर्तन होता था, भी आप रिद्धी सिद्धी में यहां से यहां आगे, यहां से यहां आगे, यानि कि आपका रिद्धी सिद्धी का जो सतर वो बढ़ता जाता था अपने आप में लोगों को परभावित नहीं करती क्या रिद्धी शिद्धी तो एक ऐसे है अगर आपने समाज को अपने पिछे लगाना है पैसा खींचना है अगर अपना मतलग कुल नास करना है तो उस रिद्धी शिद्धी के जकड में आप रहे और जब आपका बैंक बैलेंस खतम हो जाएगा तो आपका सबकुछ डरोप हो जाएगा जैसे एक तांतरीक है, तांतरीक का ऐसे सत्यानास नहीं होता, उसका तिसरी पीडी में जाकर के सत्यानास हो जाता है, मैं आपको पचास हुजा रहना ऐसे देऊं, जो तिसरी पीडी में बिलकुल ड्रोप हैं, जैसे मंदर का पुजारी है, मंदर का पुजारी तिसरी पीडी क क्योंकि वहां पर लिख्या है, जैसे बिशम पिता में कहते हैं, वही पतित आदमी का दान निखाना चाहिए, अब हमने दान के बारे में पता लगया, वही पतित आदमी का दान निखाना चाहिए, इसका मतलब क्या होया, वही दान कोई भी है, दान खाने से हमारी जो ओलाद जोगे पैदया होई है, वो उस दान से होई है. और वो दान कैसा है. उस दान के पिछे क्या-क्या इच्छे जुड़ी होई है. वो सभ हमारी औलाद को भूगताना पड़ता है. अगर हम चोड ऐसे हनाज पैदा किया, या चोड हिकर के बच्चे को पाइळा, हमारे बच्चे तो चोर होंगे क्योंकि वो चीज हमारे लिकुड में भी आ जाती है और जब लिकुड में आ जाती है अंकूर तो वैसे ही फलीवूत होगा तो सर एक बात बताईए कि एक समय था जब आप संत्रामपाल जी माराजी को एक परमात्मा मानते थे और जब आप सत्संग सुनते थे तो आप यही महसूस करते थे कि नई संत्रामपाल जी माराज नई परमात्मा बैठे है लेकिन आज जब की संत रामपाल जी महाराजी जेल में है तो क्या आज भी आपकी आस्ता वैसे ही है क्या आज भी आप उसी नजर से संत रामपाल जी महाराजी को देखते हैं हाई २ियख़। ठिर्माटाइट जी और हमें रमातमा है , भुए भी परमातमा है, बर उसमें, ज हमारे गrunningतों में लिखिया से एक उपर इंहे भेल्कुल शीदी बिस इस बिस कारणी में लिए उसकी कथनी में देखो उसकी अगर कथनी को देख करके आप आगे चले जाओगे, अगर उसके साथ क्या होता है संत के साथ? संत थो समय से महः पे आते हैं, यह तो है निता हैं, भी संतों कोई लाइन लग रही है, संत पिर्थिषवी पर टिक नहीं सकते कभी भी, क्योंकि संतों की पंक्ती नहीं होती, हीरों की बोरी नहीं होती, और जो हंस हैं उनकी डार नहीं होती, और जो शेर हैं उनके लेडे नहीं होते, बड़े बड़े जुंड नहीं होते, तो दो संत जब फिर्थिवी पर ठहर नहीं सकते, एक ही संत ठहरता है, तो एक संत एक साइ और सारा समाज एक साइड तो उस संत के साथ उसकी कथनी क्या है बस इसको देखो उसकी करणी बलना देखो क्योंकि उसकी करणी में हमेशा दो तीन निशाने होते हैं एक निशाने से वो दो तीन तीर मारता है और उसका बाद में पता लगता है जैसे गुर्णानेक जीना कहा बसे रहो और उनको जिना ने सेवा करी उजड जो इसका मतलब किसी ने भी नहीं पता लगया पर गुर्णानेक जिना खुल खुद उस बात को खोल लिया भी अच्छा वीज सारय को डाल दो माडे वीज को टिक्या रहने दो तो वही संतरामपाल जी जब इस पॉल पट्टी को खोल लेंगे फिर हमारे समझ में आईगी उससे पहले हमारे समझ में नहीं आईगी अगर भगवान की बात हमारे समझ में आगी तो हम भी नहीं पहर भगवान होगे हम मानव कहां रही पर सर ये तो ग्यान की बाते थी यदी बात करें प्रैक्टिकल की क्योंकि जिस तरह से लोग आज समाज में जी रहे हैं अजारों ऐसी पीडाई हैं मानसिक तौर पर पीडित हैं लोग आर्थिक तौर पर पीडित हैं और सारिक तौर पर भी पीडित हैं तो ऐसे में लोगों को त हाँ, हमार को उन समझ्चाओं को लेकर करे समाज आज जूज रहा है और जिनको सैन कर रहा है, और जिसमें उनके घरभी बरबाद होते जा रहे हैं, उनको खुद पता है हमारा घरभाद एक भूत ने कर दिया या एक देवी-डेवता ने कर दिया या किसी ने भी कर दिया, या टूना टपय के चकर में है, आज सबसे बड़ी तो बिमारी ये देखो, हम तो कहते हैं मेरा ये धरम है, धरम नहीं है उसका ये जूट बोलता है वो, उसको देखो, उसके आगे देखो, उसने पांच साथ मिरिच टांगर की है, उपर निम्बू उसका दरम तो है नहीं कोई, घरम काहां हो तो टूने टपया वाला है, और जब टूनेटपयाँ घुच जाते हैं हमारे पास ये अप बीमारी से, हर किसी से, हर हवा से, हर देवी देवता से, हर पीतर से, हर भूत प्रे से, जूजना पड़ेगा आपको, क्यूज की देवी फिर भागे दो मिन्या, कोई फैदानी, उससे पहले निर्णे लेओ, भी ग्यान क्या है, बात क्या है, किसकी पोस्ट में कितना दम है, उसमें पहले लिखर किया देवी देवतियों के, में इतना दम है, पितरों में इतना दम है, भूत परेत, भूत परेत, पिसाच में इतना काल में इतना दम है, धरमराज में इतना दम है, परमातमा में इतना दम है, तो गुरू में कितना दम है, पहले यह देख लो, गुरू में कितना दम है, अगर गुरू में दम नहीं है, तो वहां जाओगे क्या लेने, तो जाकर के भी अगर पैसे आगे, तो गई क्या लेने, आ पहले आप जाओ, संतरामपाल जी से जूड़ोगे, वहाँ जाकर के कम से कम भी आपके, जो भूत परेत पिसाच की चाया है, जो घर में आपके अनुबन हो रहा है, आग लगती है, इंट पथर बढ़ते हैं, आपके कपड़े सड़ते हैं, आपका टटी पिशाब बिच में न गड़ा बिलकुल दाबेया जाता है, मूह दाबेया जाता है, और छोटे बच्चे थे मेरे, तंग हो जाते थे आपको लेकर कर रोते भी थे, क्योंकि अगर मंदे के बच्चे रोएं, और वह बाहर जाएं, किस कारण से मूह दबाओ दिया जाता है? यह पित्रों के कारण, बूत प्रेतों के कारण और उसमें ये था जो बूत प्रेत थे या पितर था उसका मेरे को पता भी था लेकिन उसका इलाज मेरे से होई नहीं पा रहा था सर आज आप पुजारियों की पोल अच्छे से खोल रहे हो और आपके निशाने लगातार तांत्रिकोंपर भी फिट बैट रही है बहुत बड़ा प्रसंद चिन भी आप उन लोगों पर खड़ा कर रहे है तो क्या ये जो तांत्रिक केरिया होती है बूद प्रेत की जो बादा होती है क्या संतरामपाल जी महाराज इसको ठीक कर देते हैं? संतरामपाल जी महाराज उन चीजों को बिल्कुल जाते ही काटा मार देते हैं. आगे का क्या अनभव रहा आपकी पतनी का? हमारी पतनी का ये अनुभव रहा कि जो वह चीज थी जिसको पितर प्रेत कहलो वह अंदर बैठ गी थी बिल्कुल वह अंदर बैठने के बाद मैंने उनसे कभी निगया भी आप संतरामपाल जी से जूड़िये या ना जूड़िये पर मैंने उनको बुक जूरूर पड़वा मैंने कि इस हो प्या नहीं है तो फिछ नहीं हो जब गरन्ड़ अंब ब tiltा की तो अस नहीं हुआ थीक्वा थीखहें मैं तो उसके बाद में हम जब घर से चले तो हमारी मीशीज का एक एक बून Sермीं मतला उनको चलने नहीं दिया एक कदम भी चलने नहीं दिया उसके फिर हम धक्का करके, मतलब हम जैसे तैसे पहुंच गई, और हमारी मीशिज, ट्रेन में बेठने के बाद में बाथरूम में ही रही, बाथरूम से बारी नहीं आई और हम जाकर के जाक्खल उतरे, शाठाग रहतार। ग्राष्टा रहतार के अंदर 2 घंटे न जाठाग रहता है तो जिए न फिर दौने करेगी ज्लो फेर भी एक वहाँ से जख्धड से कैने लगया नहीं। वह भी सर्मा जी था वह हमारी मेसिज गो जानता भी था ठोड़ा। मतलब शर्मा होने के नाते, वो कने लगे नहीं निकल करके दुआई ला, हम 40 रुपए की दुआई ले, मेरे को पता था भी दुआई ने काम नहीं करना, ये कोई होर बात है, दुआई तो बहुत दूर की बात है, इस चक्र व्यू में, तो हमने दुआई देई भी, तो उसके साधना करके, इतना कुछ कर कराया करके, फिर भी रो रहे हैं बात को, और ये कितना मड़ा इस बात का चक्र व्यू है, जो हमारे को अटेंशन में और दबोच रहा है, तो उसके बाद में जब बरवाड़ा गए वहां जाकर के मिसीज ने चाई पी, क्योंकि हमारी मिसीज न अशिरुवात देया, तो गुरुजी वहां से पांच-सात कदम, मतलब चार कदम आगे चले गए, गुरुजी फेर दुबारा वापिस आई, गुरुजी उने शिर पे हाथ रख्या, शिर पे हाथ रखने के बाद में, तो मतलब दो-तिन मेंट के बाद मिसीज बाथरूम में बाथरूम में निकल जाने के बाद में, उनको वहां पता लगया, आपने आप बताया उनना, भी इतनी बड़ी कोई चीज निकल करके भागी है, और मेरे को पता था वो चीज क्या भागी है, वो एक छोटा बच्चा था गुई, शाया साथ साल का, जो डैथ होई थी, वो अ कोई, मतलब वो बिल्कुल फ्रैस हो गए, यानि को उनको कोई भी तकलीफ नहीं है, जीरो तकलीफ है उसके बाद, उसके बाद हम नर्वाने से, और रेलवे से स्टेशन है, जो फाटक लगता है, वहां से लेकर करके कम से कम वो डेड़ किलो मिटर के असपास है, और वो पै उसके बाद में हम लिये अनुभाव वही लिया, यह अनुभाव वही है, फर हमारे को पता लगे हम जो दैवी देवता कि हैं, पीथ, बूत प्रेट लेकिन जिस खर मी भी यह बूत प्रेट पिसाच है, उस घर में यह एक ही बात करते हैं कि जनानी को यह बंदे को यूज कर नहीं है उसके पुन्य करम है थोड़े से इसकर करकर वो ऐसे बोलता है सर एक और बात आप से पूछना चाहेंगे हम ने बहुत से ऐसे अनिवायों से बात की है जो संतरामपाल जी माराज़ी से जुड़े हुए है सबी का संतरामपाल जी माराज़ी को लेकर कुछ न कुछ अनभव रहा है जब उनसे मिलते हैं उनको दर्सन देते हैं उनसे मुलाकात करते हैं संत्रामपाल जी महाराज जब उनको आसिरवात देते हैं तो हम आपसे जाना चाहेंगे कि संत्रामपाल जी महाराजी से जब आप पहली बार मिलते हैं तो आपकी क्या बादचित होती है, कैसा आपका आपका अन्भव रहता है? सर जी आपने जो मुलाकात की बात करिया है, आपको यकीन भी नहीं होगा, कि वो अनुभव मैं बताता हूँ, जब हम 12 साल के थे, तब से गुरु जी हमारे को सफेद कपड़ों में देखते थे, और बड़े उंचे होते थे, मतला आम आदमी से बड़ा कद होता था, हम उसके यह हनुभव लगाते थे, बए अनुभव लगाते थे, वह हनुभानजी नहीं हमारे को सफेद कपड़ों में दर्शन दिये हैं क्योंकि हम यकीन के साथ कह सकते हैं कि वो संत्रामपाल जी माराजी थे हाँ हम यकीन के साथ कह सकते हैं क्योंकि वो चेरा मिलता था जो आज गुरुजीयों का चेरा है संत्रामपाल जी का चेरा है जो प्रमात्मा का वो चेरा है वो वहां से मिलता था और मिलने के बाद मैं हमारे को पता यह चेरह था जो हमारे को दर्शन देता था और वह ही मिसीज ने बताया क्योंकि यह चेरह है वह लेकिन हमारा सवाल यह है कि अब आसर में जाते हैं संत्रामपाल जी माराजी से कि फ्रेस हो जाता है कि उसका जो शरीर है बिलकुल हलका हो जाता है अंदर से संत्रामपाल जी महाराजी के साथ आपकी क्या बाचित होई पहली मुलाकाद पहली मुलाकाद में हमारे संत्रामपाल जी महाराज से यानि कि परमात्मा से मेरी ये बात होई वी, प्रमातमा ये काम सब से कठिन है, और ये करना भी ओखा है, इसपे चल पाएंगे या नहीं चल पाएंगे, तो प्रमातमा ना मेरे को जबाब देया, वी, ये सेर की और आथी की लडाई है, जितेगा सेर, डट या रहा है, तो तब हम ने काया, वी, क्योंकि हमने पहले इसको देखर कहा था पचले अनुभावों से, तीर तुपक तलवार कटारी इनसे ओखा है, अगर ये तो सैन कर जाएगा, क्योंकि सबद को सैन नहीं कर सकता बंदा, और इसमें सबद सुनने पड़ते हैं इस लैन में, तो इस लैन में सबद सुनने के आदम आदमी का सतर कभी भी गिर सकता है, क्योंकि हमारे रिसी मुनित पस्यों का अगर अनुभाव देखें, तो गिरे हैं, क्या आपकी कभी कोई देवी देवताओं से भी बातचीत हुई है, आप काफे सालों से पुजारी रहे हैं, इस बारे में आपका क्या अनुभाव हमारे इस बारे में यह अनुभाव है, कि हमारे देवी देवताओं से कोई ऐसी देवी देवताओं नहीं है, जिससे हमारी बात ना होई हो, और खुल करके बात होई होई है, लेकिन सर लोगों का इस बात पर विश्वास करना बेहद मुस्किल है, क्योंकि सर लोग कैसे करना काफी मुश्किल है अगर आप हमारे उपर विष्वास करते हो इस अनुभव के उपर विष्वास करते हो वी देवी देवता बात करते हैं या नहीं करते आपने ये विष्वास करना होगा आप अपनी साधना को ले करके देखिए और पिछलों की साधना को मिला करके कि देवी देवता तो आपके सामने हो जाएंगे, यह कोई दूर नहीं है जीव से, यह तो बहुत ही नजदी का मामला है, जैसे हम रेलवे स्टेशन बे जाते हैं, रेलवे स्टेशन से जो बार दुकाने लगी है, वो क्या आपके लिए उक्षी है, कोई उक्षी नहीं, वो संगाने, पिर संति राम पाल जी पे डटोगे, सर आपकी सारी बाते सई हैं, संत राम पाल जी माराज जी का घ़्यान भी सई है, उनसे नाम दिखसे लेने के बाद लोगों को भी मिलते हैं, ज़दी आपकी बात माने तो, लेकिन लोगों का फिर भी यह सवाल रहता है, कि सं रामपाल जी एकेले एक साइड, लाखों संत एक साइड, लाखों संतों का अज्ञान एक साइड, ये ज्ञान एक साइड, ये ज्ञान के जो अज्ञान है उसके हाथ लंबे होते हैं, और जो ज्ञान है उसके पैर पक्के होते हैं, इसलिए इस ज्ञान को लेने में और देने म ने सुटा सा टेम लगेगा क्योंकि हम कई लाखों सालों से अरवोंखरबों से हम अज्ञान के अपर अरूडब थे और अरूड़ता को मत्याने में अब टेम लगेगा इसलिए संतरामपाल जी जेल में जाओ चाहे संतरामपाल जी बाहर रहें लेकिन आप ग्यान लेकर के संतरामपाल जी से जुड़िए संतरामपाल जी आपके साथ होंगे ये गरंटी है सर आपने बड़ी ही इमानदारी के साथ सबी सवालों का जबाब दिया और धर्म के अंदर फैल रहे पाखनवाद के बारे में भी आपने खुल कर बात की तो सर आखिर में आपसे ये सवाल ये है कि आप बगत समाज को क्या संदेश देना चाहते हैं जो आज भी दार्मिक पाखंडवाद के सिकार है मैं बगत समाज को प्रार्थना करना चाहता हूं संदेश जो संतरामपाल जी ने इतना दे दिया कि कोई ऐसा कोणा निछोड़ा, जहां संदेश ना पहुंचा हो, लेकिन यहां पर मैं यह कहना चाता हूं समाज को, भी बार बार यहां कुछ ना कुछ घटना हर रोज बापरी है, संतरामपाल जी के परती, या उनके अन्याईों के परती, मतलब अन्याई भी जैसे तैसे करक हमारी छपती है, हम 20 रुपाई में उसको दे रहे हैं, उसमें कोई ऐसा सबत देखो, जो संत रामपाल जी ने अपने पल्ले से लिख दिया हो, वो निकालो कमी, तो हमारा गरंथ को अच्छी तरियां से पढ़ करके, और फिर संत रामपाल जी से जूड़ो या किसी से भी जू बहुत बहुत धन्यवाद सराथ, सथ